Hello students, welcome back to the channel BiologywithPoonamLukhladiya. I hope आप सब लोग बहुत अच्छे से हैं और आप लोगों की स्टडीज़ भी बहुत अच्छे से चल रही हो। तो हम ब्लोटिंग टेक्निक कर रहे थे, जिसमें कि अभी तक हम इंट्रोडक्शन, सदर्न ब्लोटिंग और नदर्न ब्लोटिंग के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। आज इस वीडियो में हम Western Blotting के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Western Blotting. क्या होता है Western Blotting, हम इसका इस्तेमाल क्यों करते हैं? Western Blotting को हम किसी भी स्पेसिफिक प्रोटीन को डिटेक्ट करने के लिए करते हैं। सपोज हमारे पास होमोजेनाइज, अ, टिश्यूज का सैंपल है, उसके अंदर हमें किसी भी स्पेसिफिक प्रोटीन को डिटेक्ट करना है, तो उस कंडीशन में हम Western Blotting टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे। Western Blotting टेक्निक को इम्यूनो ब्लोटिंग टेक्निक भी कहते हैं, इम्यूनो ब्लोटिंग टेक्निक भी कहते हैं इसको, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे प्रिंसिपल क्या हो जाएगा कि this technique is use to identify और locate a specific protein in a tissue homogenate sample based on their ability to bind to specific protein. और वो प्रोटीन क्या होगी? वो होगी एंटीबॉडी। तो हम कह सकते हैं कि ये एक तरीके से protein-protein interaction होता है, protein-protein interaction. ये प्रोटीन कौन सी होगी हमारी? एंटीबॉडी, ठीक है। अब जो मेन स्टेप्स हैं वो हमारे सेम बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे कि नदर्न ब्लोटिंग और सदर्न ब्लोटिंग में थे। अब जो थोड़े-थोड़े चेंजेस हैं उनके बेस पे मैं आपको इसको फिर डिटेल में करवाती हूँ, ठीक है। सपोज हमारे पास क्या है, एक प्रोटीन पूल है। प्रोटीन पूल, प्रोटीन पूल मतलब हमारे पास बहुत सारी प्रोटीन है, ठीक है। हम क्या करेंगे, सबसे पहले उनको एपेंड्रॉफ में लेंगे, ठीक है। हमने वो सारी की सारी प्रोटीन को हमारी एपेंड्रॉफ्स में ले लिया। एपेंड्रॉफ में लेने के बाद में हम उनको एक्सट्रैक्शन करेंगे। उस पूल में से क्या करेंगे, सबसे पहले हम प्रोटीन का एक्सट्रैक्शन, ठीक है। प्रोटीन एक्सट्रैक्शन हो जाने के बाद में हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेपरेशन। सेपरेशन कैसे करेंगे, वही एज इट इज इलेक्ट्रोफोरेसिस से, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। सेपरेशन कैसे होगा, थ्रू जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। अब यहाँ पर जो हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करेंगे वो करेंगे पॉलीएक्राइलामाइड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, ठीक है। क्या करेंगे, पॉलीएक्राइलामाइड Polyacrylamide gel electrophoresis. Polyacrylamide gel electrophoresis क्या होता है? ये मैंने CUET twenty twenty four exam के नाम से एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पे जाइएगा, वहाँ पे सारी टेक्निक्स को मैंने दिया हुआ है। वहाँ पे इलेक्ट्रोफोरेसिस की जितनी भी टेक्निक्स हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है मैंने उनको डाला हुआ है, ठीक है, तो देख लीजिएगा वहाँ पे। तो जब भी हम किसी प्रोटीन को सेपरेशन, प्रोटीन का सेपरेशन करते हैं तो वहाँ पर हम जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक यूज़ करते हैं वहाँ पर हम पॉलीएक्राइलामाइड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अब पॉलीएक्राइलामाइड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का ही हम यहाँ पर इस्तेमाल क्यों करते हैं? देखो, आप लोगों को पता होगा कि जो हमारी प्रोटीन होती है, क्या होती है हमारी प्रोटीन, उसके अंदर अमाइनो एसिड्स होता है, है ना। तो वो क्या होते हैं, पॉजिटिवली चार्ज भी होते हैं, कुछ निगेटिवली चार्ज होते हैं और कुछ न्यूट्रल, ठीक है। अब अलग-अलग चार्ज होने की वजह से क्या हुआ कि हमको हमारे जो एनालिसिस है उसमें दिक्कत आ सकती है, तो इसलिए हम क्या करते हैं, पॉलीएक्राइलामाइड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें कि हम एक बफर इस्तेमाल करते हैं। उस बफर का नाम क्या है, एस डी एस बफर। इस एस डी एस बफर को हम पॉलीएक्राइलामाइड जेल के साथ में एड ऑन करके सेपरेशन करते हैं हमारे प्रोटीन का। उस पॉलीएक्राइलामाइड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में एस डी एस डालने का क्या फ़ायदा होता है कि हमारी सपोज ये हमारा कोई भी प्रोटीन का स्टेन है, ठीक है, इसके अंदर पॉजिटिव, निगेटिव और न्यूट्रल प्रोटीन के पार्ट्स हैं, ठीक है। तो जब हम इसको इस एस डी एस के साथ में ट्रीट कर देंगे तो अब जो ये हमारी प्रोटीन है, ठीक है, ये जो हमारी प्रोटीन है, अब ये क्या है, यूनिफॉर्मली निगेटिवली चार्ज हो जाएगी, ठीक है। क्या हुआ कि हमने इसको नेगेटिव चार्ज से पूरा का पूरा कवर कर दिया। अब ये जो पूरी प्रोटीन है जो कि पहले पॉजिटिवली, निगेटिवली और न्यूट्रल इस तरीके के साइन रखे हुई थी, अब ये पूरी की प्रोटीन कैसी हो गई, पूरी की पूरी प्रोटीन कैसी होगी, निगेटिवली चार्ज, ठीक है। तो अब हमें इसको, इस प्रैक्टिकल को परफॉर्म करने में थोड़ा सा इजी पड़ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर प्रोटीन ले ली, अब क्या करेंगे, हम इसको इस जेल के थ्रू पास करेंगे, ठीक है। हमने सैंपल को लिया और उस प्रोटीन को यहाँ पे ऐसे वेल्स के अंदर एड ऑन डालना शुरू कर दिया, ठीक है। वेल्स में जब हम इसको डाल देंगे तो जो हमारी वेल्स हैं उसको तो हम रखेंगे कैथोड साइड में, कैथोड की साइड में हम वेल रखेंगे और एनोड की साइड में हम इसको रन करने देंगे। क्यों, इसका रीज़न है। देखो, कैथोड पे हम इसलिए रखेंगे क्योंकि हमारी जो प्रोटीन है वो कैसी है, सारी की सारी निगेटिवली चार्ज है, ठीक है। अब निगेटिवली चार्ज है तो वो जब रन करेगी तो किस साइन की तरफ को जाएगी, ऑब्वियसली पॉजिटिव साइड को, है ना। तो हम वेल्स को कैथोड की साइड में रखेंगे और एनोड को दूसरे पोल पे रखेंगे और इस तरह से यहाँ पे हम जब इसमें करंट पास करेंगे तो ये जो हमारा डी, ये जो हमारा प्रोटीन है ये पॉजिटिव से, सॉरी नेगेटिव से पॉजिटिव साइन की साइड को जाएगा और इस तरीके से हमारे को यहाँ पे ये according to their molecular size ये बैंड्स मिलने शुरू हो जाएंगे। तो इस तरीके से हमारी जेल के ऊपर बैंड जो है वो आ जाएंगे। अब जेल के ऊपर बैंड आ जाने के बाद में क्या, जैसे कि हम नॉर्मल हमारी ब्लोटिंग टेक्निक में करते हैं, उस जेल से प्रोटीन का जो स्ट्रेन्स आए हैं, प्रोटीन के जो फ्रेगमेंट्स आए हैं, जो भी हमने एक्सट्रैक्ट किए हैं, उनको हम नाइट्रोसेल्यूलोज की मेम्ब्रेन पे डालेंगे। कहीं पे? नाइट्रोसेल्यूलोज की मेम्ब्रेन, ठीक है। तो यहाँ पर नाइट्रोसेल्यूलोज की मेम्ब्रेन पे हमको डीएनए का इंप्रेशन लाने के लिए भी इलेक्ट्रो ब्लोटिंग करनी होगी। क्या करनी होगी? इलेक्ट्रो ब्लोटिंग। तो अभी तक हमने क्या टेक्निक करी है, यहाँ पर सबसे पहले हमने एक्सट्रैक्शन कर लिया, एक्सट्रैक्शन करने के बाद में हमने यहाँ पर ये सेपरेशन कर लिया, ये हो गया हमारा सेपरेशन, ठीक है। अब सेपरेशन के बाद में हम यहाँ पर करेंगे ट्रांसफर। तो ट्रांसफर पे क्या करेंगे, नाइट्रोसेल्यूलोज की मेम्ब्रेन के ऊपर हम इस प्रोटीन को ट्रांसफर करने के लिए एक सेटअप अरेंज करेंगे, जिसमें कि सबसे पहले हम स्पॉन्ज लगाएंगे, फिर हम फिल्टर पेपर लगाएंगे, फिर हम हमारी जेल लगाएंगे जिसपे कि हमारी प्रोटीन है, फिर हम ब्लोटिंग मेम्ब्रेन लगाएंगे जिसके ऊपर कि हमारे प्रोटीन को हमें लेके जाना है, है ना, मेम्ब्रेन के ऊपर डालना है, ठीक है। फिर हम फिल्टर पेपर लगाएंगे और फिर स्पॉन्ज लगाएंगे और इस सेटअप को भी हम इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे। जब हम यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे तो क्या होगा, जो हमारे निगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स हैं वो पॉजिटिव साइन की तरफ मूव करेंगे और इस तरीके से ब्लोटिंग मेम्ब्रेन के ऊपर हमारी पूरी की पूरी प्रोटीन आ जाएगी, ठीक है। अब हम यहाँ पर ट्रांसफर हो जाने के बाद में, हमारी जेल से प्रोटीन को ब्लोटिंग मेम्ब्रेन के ऊपर ट्रांसफर हो जाने के बाद अब उसके ऊपर हम प्रोब को एड ऑन करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो प्रोब होगा वो होगी हमारी एंटीबॉडीज। क्या होंगी? एंटीबॉडीज। तो यहाँ पर हम दो तरीके के एंटीबॉडीज यूज करेंगे, एक तो प्राइमरी और एक सेकेंडरी, ठीक है। और हाँ, एक चीज और, जब हम हमारी प्रोटीन को इस जेल से ब्लोटिंग मेम्ब्रेन के ऊपर लेकर के आते हैं तो ऐसा होता है कि वहां पर बहुत सारे ब्लैंक स्पेसेस भी होते हैं, एम्प्टी स्पेसेस भी होते हैं ब्लोटिंग पेपर के ऊपर, है ना। जैसे कि हमारे ये ब्लोटिंग पेपर है, और इस ब्लोटिंग पेपर के ऊपर सपोज ऐसे प्रोटीन आ गई, ठीक है, ये इस तरीके से प्रोटीन आ गई। तो अब यहाँ पर जो खाली स्पेस है, इन स्पेस को हम मेम्ब्रेन के ऊपर जो ये खाली स्पेस है इनको हम फिल करते हैं विद ब्लॉकिंग एजेंट्स। क्या करते हैं हम ब्लॉकिंग एजेंट से इन स्पेस को फिल कर देते हैं। ये इस तरीके से हम इन स्पेस को फिल कर देते हैं, पूरे के पूरे स्पेस को। मतलब पूरे के पूरे स्पेस पे सिर्फ दो चीज होगी, क्या, एक तो हमारा प्रोटीन जिसको कि हमें डिटेक्ट करना है, और दूसरा ये ब्लॉकिंग एजेंट। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जो वो खाली स्पेस होगा ना वहां पे हमारे प्रोटीन के डिसलोकेट होने का डर हो सकता है, ठीक है, हमारे एनालिसिस के गलत होने का डर हो सकता है। तो हम क्या करते हैं, जितना भी एम्प्टी स्पेस होता है उसको हम ब्लॉकिंग एजेंट, एजेंट से ऑक्यूपाई कर देते हैं। अब ये जो ब्लॉकिंग एजेंट होते हैं ये हमारे एक तरीके के न्यूट्रल प्रोटीन्स होते हैं। क्या होते हैं, न्यूट्रल प्रोटीन्स। अब ये न्यूट्रल प्रोटीन में क्या क्या आता है, हम बी एस ए का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये हम थ्री टू फाइव परसेंट लेते हैं, ठीक है। और हम यहाँ पर ड्राई मिल्क, जो non fat, non fat dry milk, हम इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बी एस ए क्या होता है, ये होता है हमारा बोवाइन सीरम एल्ब्यूमिन, ठीक है। तो यहाँ पर, पर जितना भी हमारा फ्री स्पेस होता है उसको हम ब्लॉकिंग एजेंट से फिल कर देते हैं। वो जो ब्लॉकिंग एजेंट होता है वो हमारा न्यूट्रल प्रोटीन हो सकता है, जिसे कि हम बी एस ए का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, non fatty, non fat dry milk का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो हमारा बी एस ए होता है वो थ्री टू फाइव परसेंट हम इसके अंदर एड ऑन करते हैं, ठीक है। हमारा जो बफर सेलाइन होता है टी बी एस, उसके साथ में हम एड ऑन करके इस तरीके से मेम्ब्रेन के ऊपर ब्लॉकिंग एजेंट्स को लगा देते हैं। ब्लॉकिंग एजेंट लगा देने के बाद में जो हमारा, अ, मेम्ब्रेन अब नजर आएगी वो मेम्ब्रेन इस तरीके से नजर आएगी, ठीक है। यहाँ पर ऐसे, ये ऐसे, ये मेम्ब्रेन हमें इस तरीके से नजर आएगी। अब हम इसके ऊपर एंटीबॉडीज का ट्रीटमेंट देंगे, ठीक है। तो ट्रीटमेंट देंगे मतलब हम, हम प्रोब के साथ में हम, हम यहाँ पर अब हमारा प्रोब इस्तेमाल करेंगे। प्रोब में हम एंटीबॉडीज का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। एंटीबॉडीज कौन सी होंगी, प्राइमरी एंटीबॉडी और सेकेंडरी एंटीबॉडी, ठीक है। जो हमारी प्राइमरी एंटीबॉडीज होती हैं ये स्पेसिफिक एंटीबॉडीज होती हैं जो कि हम हमारे, अ, जो प्रोटीन को हम डिटेक्ट कर रहे हैं उसके उसको मद्देनजर रखते हुए हम प्राइमरी एंटीबॉडी का इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, प्राइमरी एंटीबॉडी के साथ में इसको इंक्यूबेट कर देंगे और यहाँ पे हमारी प्राइमरी एंटीबॉडी कितनी होगी, 0.5 टू 5 माइक्रोग्राम पर एम एल। इतनी एंटीबॉडी हम, प्राइमरी एंटीबॉडी हम लेंगे और मेम्ब्रेन को इंक्यूबेट कर देंगे काहे के लिए, टू द स्पेसिफिक प्रोटीन, ठीक है। और इस पूरे के पूरे प्रोसेस को हम करेंगे हमारे रूम टेम्परेचर पे। ये सारा प्रोसेस हम रूम टेम्परेचर पर करेंगे, ठीक है। इतना हो जाने के बाद में अब हम जो डाइल्यूटेड हमारा पी बी एस या फिर टी बी एस टी, ये कोई भी हो बफर हम लेकर के इसको फिर वॉश ऑफ कर देंगे। मतलब कि यहाँ पर जो जितनी भी एक्स्ट्रा एंटीबॉडीज होंगी, प्राइमरी एंटीबॉडीज होंगी, जितनी भी एक्स्ट्रा प्राइमरी एंटीबॉडीज होंगी उनको हम वॉश ऑफ कर देंगे हमारे बफर के थ्रू, ठीक है। और फिर हम इंक्यूबेट करेंगे एक घंटे के लिए, ठीक है। एक्स्ट्रा वॉश हो गया हमारा एंटीबॉडी। एक्स्ट्रा वॉश हो जाने के बाद में, प्राइमरी एंटीबॉडी का वर्क हो जाने के बाद में हम यहाँ पर सेकेंडरी एंटीबॉडी, सेकेंडरी एंटीबॉडी को यूज करेंगे। अब जो हमारी सेकेंडरी एंटीबॉडी होती है वो एक स्पेसिफिक तरीके की होती है। स्पेसिफिक तरीके कैसे, वो हमारी कपल्ड एंजाइम एंटीबॉडीज होती हैं। कैसी एंटीबॉडीज होती हैं, कपल्ड एंजाइम, ठीक है। अब यहाँ पर जो हम एंजाइम यूज करते हैं वो होता है हमारा हॉर्स रेडिश पेरोक्सीडेज। कौन सा एंजाइम होता है, हॉर्स रेडिश पेरोक्सीडेज। अब ये जो हमारा हॉर्स रेडिश पेरोक्सीडेज होता है इसको हम इसलिए यूज करते हैं क्योंकि यहाँ पर हॉर्स रेडिश पेरोक्सीडेज एंजाइम को जब हम सब, सबस्ट्रेट के साथ रिएक्ट कराएंगे तो यहाँ पर वो सबस्ट्रेट से ल्यूमिनोल एच टू ओ टू के साथ में रिएक्ट करके, है ना, यहाँ पर लाइट एमिट करेगा। रिएक्ट करके क्या करेगा, लाइट एमिट करेगा। और उस लाइट एमिशन से ही हम जब उसको ऑटो रेडियोग्राफी कर रहे होंगे तो हम पता लगाएंगे कि यहाँ पर हमारी प्रोटीन प्रेजेंट है कि नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए रिएक्शन कैसे होती है, देखो अब हमारी ये मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन के हम ऊपर हमारी ये टारगेट प्रोटीन आ गई। टारगेट प्रोटीन के ऊपर सबसे पहले हमने प्राइमरी एंटीबॉडी लगा दी। प्राइमरी एंटीबॉडी के साथ में हमने सेकेंडरी एंटीबॉडी लगा दी, लेकिन सेकेंडरी एंटीबॉडी के साथ में हमने एक एंजाइम एड ऑन कर रखा है, ठीक है। उस एंजाइम एड ऑन को करने का मेन पर्पज ये होता है कि जब हम इसके ऊपर कोई सबस्ट्रेट डालेंगे, ठीक है, एंजाइम सबस्ट्रेट जब हम इसके ऊपर डालेंगे तो यहाँ पर एक रिएक्शन होगी। वो रिएक्शन किसके बीच में होगी, वो ल्यूमिनोल जो हमारा सबस्ट्रेट हमने ऐड ऑन किया है, एंजाइम सबस्ट्रेट ऐड ऑन किया है कि इसका ल्यूमिनोल और ये जो हमारा हॉर्स रेडिश पेरोक्सीडेज है इसका H two O two reaction करेगा, जिससे कि एक तरीके की लाइट एमिट होगी। क्या होगी? लाइट एमिट होगी, जो कि अप्रोक्सीमेटली 4 टू 5 नैनोमीटर की होती है। वो लाइट एमिट होगी, उस लाइट एमिशन से हमको, अ, आइडिया लगेगा कि हाँ यहाँ पर कोई प्रोटीन प्रेजेंट है कि नहीं है। क्यों? क्योंकि वो लाइट उसी जगह पे एमिट होगी जहाँ पर वो हमारी स्पेसिफिक टारगेट प्रोटीन होगी। ठीक है, तो जब हम इसकी यहाँ पर फिल्म ले जाने के बाद में उसकी ऑटो रेडियोग्राफी को करेंगे तो ऑटो रेडियोग्राफी में अगर हमारी बैंड प्रेजेंट है, ठीक है, अगर ऑटो रेडियोग्राफी पे यहाँ पर हमारी ये बैंड प्रेजेंट है, यानी कि हमारे को ये स्पार्क, ये लाइट नजर आ रही है 4 टू 5 नैनोमीटर की, तो हमें पता लग जाएगा कि यहाँ पर हमारी प्रोटीन, जो भी प्रो-, स्पेसिफिक प्रोटीन है वो प्रेजेंट है, और अगर बैंड नहीं होगा तो हमारी प्रोटीन क्या होगी, वो एब्सेंट होगी। इस तरीके से हम हमारी प्रोटीन को डिटेक्ट कर लेंगे। ठीक है, तो ये हमारी पूरी की पूरी Western Blotting की टेक्निक है। ठीक है, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा Western Blotting के बारे में आज मैंने जो भी आपको डिस्कस करने की कोशिश की है, बताने की कोशिश की है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो kindly do subscribe, don't forget to press bell icon so that you can get all the notification whenever I post my new videos. ठीक है, तो अगर इस Western Blotting के रिगार्ड में कोई भी आपका क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसको आंसर करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। ठीक है, तो thank you for watching, take care, God bless you all.